हेलो दोस्तों मैं तपन घड़ाई आप मुझे अभी ओन अकाडेमी में फोलो कर सकते हो वहाँ पे मैं आप लोगों के लिए प्रिप्यारेशन गवर्मेंट जॉब का रिलेटेड प्रिप्यारेशन प्रोसेस बताता हूँ लाइक रेल्वे, इस्रो, डियार्डियो, हाल, वैल, सैल, कई सारा गवर्मेंट जॉब रिलेटेड मैं वहाँ पे प्रिप्यारेशन प्रोसेस बताता हूँ जरूर आप मुझे वहाँ पे फोलो कर लिजिए फोलो करने के लिए आप जस्ट ऑन अकाडेमी एक लार्निंग एप पता है आप प्लैस्टेवर में डाउनलोड कर सकते हूँ आप डाउनलोड करने के बाद उसको खोलिए वहाँ पे सार्च किजिए आप तपन घड़ाई करके यहाँ पे सार्च कर सकते हो सार्च करने के बाद एडुकेटर को सिलेट के जिए एडुकेटर को सिलेट करने के बाद आप मुझे वहाँ पे फोलो कर सकते हो फॉलो करने के बाद सारे मेरा जो update वीडियो आता है, वहाँ पे देख सकते हो दोस्तों, वहाँ पे मैं आपको लिए preparation process बताता हूँ, तो जरूर आप मुझे फॉलो कर लिजिए, फॉलो करने के बाद आप मुझे description में भी link दिया हूँ, अगर वहां से भी आप वेबसाइट के जरिये में फोलो करना चाहते हो तो वहां पे भी कर सकते हो हेलो दोस्तों मैं तपन कुमार आपको बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ हमारे यूट्यूब चैनल हेल्पिंग तपन को दोस्तों आज की इस वीडिये में हम बात करेंगे आर्पियेप का जो वेकेंसी निकल के आ रहा है उसका सिलाबस वाईज ना कि मैं आपको जो सब लोग बता रहा है उसके रिलेटेड नहीं मैं कुछ यूनिक सिलाबस दिऊंगा क्यूंकि मैं यहाँ पर बोलना चाहूंगा ज दके कुछ उनिक पता चल जाएगा आपको जन अरिथमेटिक जैसे की फरसेंटेज याँ कहां पर टायमिंग दिया जाएगा जिसमें one is to three में negative मार्किंग रहेगा दोस्तों negative marking अगर आप three question गलत कर रहे हो तो आपको एक right question भी wrong हो जाएगा तो उसी हिसाब में आपको थोड़ा तयारी करना पड़ेगा दोस्तों मैं अभी बताता हूँ आपको पूरा details में वीडियो अगर आच्छा लेगा तो please like किजिए अभी तक हमारे चनल को subscribe नहीं किया तो please subscribe कर ल बहुत ही helpful रहेगा दोस्तों request करूँगा चैनल को subscribe कर लीजिए चलते हम देख लेते हैं उसका इंडिविज्विज्वाली syllabus गाईज यहाँ पर देख सकते हो RPSF syllabus 2018 लिखा गया है जेनरल आवर्णेस का syllabus रखा गया है famous book author से आएगा कंस्टीचुशन से आएगा स्पॉर्स से आएगा ये सारे जो दिया हुआ है एकोनमीक आएगा chemistry से आएगा जैनरल आवर्णेस से आएगा ज्योलोजी से आएगा बैसिक जीके से आएगा पर मैं अभी बताने वाला हूँ आपको कहां से कहां सा कितना आएगा general politics से कितना आएगा बटनी से कितना आएगा art culture से कितना आएगा यहां पर जो syllabi रखा गया है वो भी आप देख लिजिए number system है mathematics में number system whole number ratio प्रैक्शन डैसिमाल फ्रैक्शन ratio between number तो यह सारे जानकारि आपको जरूरी है क्योंकि मैं यहां पे आपके लिए बढ़िया सा तयारी प्रोसेस बताता हूं कैसे आपको एकजाम इस बार क्रेक कर दोगी इस बार अगर क्रेक नहीं कर पाओगी तो आपको 5-7 सल वेट करना पड़ेगा दोस्तो जरूर इस बार थोड़ा सीरियसली पढ़ाई कीजिए मैं ल करेंट आफ्यार वेटेज लिखा गया है 8 से 10 कोस्टेन 8 नमबर से 10 नमबर तक आपको मिल जाएगा करेंट आफ्यार तो उसी सब में आपको हर रोज थोड़ा करेंट आफ्यार पढ़ना पड़ेगा करेंट आफ्यार में टपिक भी दिया गया है देख सकते हो स्पोर्स, ब जो सारे आपको मिल जाएगा जैनरल नौलैज में जो आपको 20 से 25 लिकी से टो एने वाला है तो उसके बाद दोस्तो यहांपे देखते होकenden layer वांगिन्ग और फाइन्स और burgi किया है आपको बैंकिंग में कौन सा बैंक में कीट इसरी आपको फुचा जाए गया जो वेंटेज सेवें टू-9 कोस्टेन आए गा सेवेंट टू-9 मतलब साथ से 9 question आएगा उसके अंदर आपको क्या क्या आएगा यहां पर देख सकतो यह सारे आपको उसी के अंदर साथ से 9 question 7 to 9 question आएगा उसी के अंदर यह सारे आएगा उसके बाद दोस्तों बात करते हैं आपको arithmetic main chapter जो है math mathematics आपको देख लेना है आपको mathematics में आपको पहले तो simplification आएगा simplification में two number question आएगा simplification के बाद फिर geometry आएगा geometry में four to five question आएगा तो इसके बाद आप नीचे भी देख सकतो कौन सा chapter आएगा वो भी सारे details लखा गया है तो geometry में अगर आपको four to five question उसके नीचे trigonometry ये circle ये volume unity volume ये सारे नीचे आएगा फिर trigonometry के बाद करें trigonometry तो three to four question आएगा तो यहां पर देख सकते हो measuring of angle trigonometry ratios ये सारे trigonometry में आएगा फिर data interaction तो यहां पर data के अंदर यहां पर four to five question आएगा उसके अंदर जो सब category जा रहे है वो भी आप देख सकते हो फिर mensuration आएगा mensuration से six to seven question आपको मिल जाएगा दोस्तो mensuration के अंदर भी आप देख सकते हो rectangle circle ये सारे mensuration के आएगा उसके बाद profit loss भी देख सकते हो profit loss से two to three question आएगा profit loss दोस्तो two to three question मैं आपको बोलना चाहूँ है profit loss बहती easy है दोस्तो आप चाहो तो मैं भी आपको तयारी करा सकता हूँ profit loss बहत easy है average question आएगा दोस्तो average जो weightage है एक से दो question average question आजाएगा उसके बाद आपको number system आएगा दोस्तो देख सकते हो number system से two to three question आपको आजाएगा number system के अंदर LCM, HCF ये सारे आजाएगा algebra आजाएगा दोस्तो algebra से आपको six to seven question आजाएगा six to seven question क्या आएगा ये शारे निचे दिया हुआ है 6 to 7 question जो आएगा वो भी देख सकतो फिर आएगा speed and time and distance time and distance जो एक subject है वहाँ से 3 to 4 question आजाएगा time and distance फिर percentage, percentage दोस्तो सबसे बड़ा चप्टर है percentage वो बहुत ही अच्छा चप्टर है आपको बहुत easy लगेगा percentage आपको थोड़ा अच्छा से तयारी करना पड़ेगा वेटेज जो 2, 1 number question दिया हुआ है only one पर यहाँ पर 3 to 5 question दोस्तो percentage में आ जाएगा तो आप उसी साम में तयारी किजिए percentage क्योंकि मैं जितना भी exam दिया हूँ percentage से ही ज़्यादा question आता है उसके बाद ratio proportion भी देख सकतो ratio proportion में 2 to 3 question आ जाएगा उसके साथ साथ mixture mixture problem यहाँ पर भी 1 question आ जाएगा उसके साथ साथ आप नीचे देख सकतो interest interest में क्या आएगा simple interest आएगा compound interest आएगा यह सारे आपको interest के chapter में आ जाएगा उसके साथ साथ आप time and work देख सकतो time and work के बाद time and work में 2 to 3 question आ जाएगा time and work तो time and work को भी आपको बहुत ही ध्यान से पढ़ना पड़ेगा number system, number series भी आएगा 2 to 2 question आ जाएगा number series यह पूरा जो बता है मैंने यह mathematics था है उसके बाद regioning के बाद करें तो यहाँ पे भी regioning आप थोड़ा pause करके पल लिजिये, वीडियो थोड़ा लंबा हो रहा है तो आप pause करके पल लिजिये, regioning यहाँ पे दिया जा रहा है 5 to 6 question, regioning भी दिया जा रहा है regioning के अंदर आपको puzzles आ जाएगा, puzzles, weightage आ जाएगा यहाँ पे देख सकतो non-verbal regioning non-verbal regioning में 3 to 4 question आपको आ जाएगा उसके अंदर जो sub menu आ रहा है तो assembly image, mirror image यहाँ पे यह सारे chapter आपकी non-verbal regioning के अंदर आ जाएगा order ranking, इस ranking system एक regioning में आएगा वो 3 to 4 question आ जाएगा coding and decoding, coding and decoding आ जाएगा 3 to 4 question तो coding and decoding के अंदर आप नीचे देख सकतो कितना सारा sub menu है वो भी देख सकतो vendagram, vendagram में भी 3 to 4 question आ जाएगा दोस्तों, vendagram analogy है, analogy भी 2 to 3 question आ जाएगा उसके बाद यहाँ पे देख सकतो कई सारा series में है blood relation है, blood relation को भी आपको पढ़ना पड़ेगा दोस्तों, blood relation से बहुत ही यहाँ पे 1 से 2 question लिखा गया है पर जादा question आ सकता है तो फिर बात में देख सकतो भर्वाल region वहाँ पे उपर में non-bharval था, यहाँ पे भर्वाल दिया गया है फिर missing number है missing number alphabet, word test यहाँ पे दिया गया है, यहाँ पे भी एक question आ जाएगा दोस्तों इस तरीका में आपको यह जो मैंने reasoning और math और gk का syllabus बता चुका हूँ दोस्तों आप उसी हिसाब में आपको थोड़ा खुद को तयारी किजिए, आपको खुद को preparation किजिए, अभी भी आपके पास अगर RPF candidate हो तो RPF के लिए बहुत ही time में आप उसको पढ़के आपने खुद को तयारी करके आप exam भी crack कर सकते हो अभी तक हमारे चैनल को subscribe नहीं के तो please subscribe कर लिजिए और बाजू में बेल आइकन होगा उसको भी जरूर दबा दिजिए, वीडियो अगर आच्छा लगा प्लीज एक लाइक कीजिए, धन्य बाद दोस्तो मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक वाई वाई जाहिंद